आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में पूछा जा रहा है कि predation is usually referred to as detrimental association. State any three positive roles that a predator plays in an ecosystem. तो बेसिकली यहाँ पे बात करी जा रही है एक पॉपुलेशन इंटरेक्शन की, यानी कि दो अलग अलग स्पीशीज़ के बीच में जो हमारी नेचर में इंटरेक्शन देखने को मिलती है, उनमें से एक क्या है? प्रेडेशन है। प्रेडेशन का मतलब यहाँ पे शिकार ही है, ठीक है, शिकार करना। तो बेसिकली क्या होता है यहाँ पे, हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। हम देखते हैं कि जो ग्रास है, ग्रास को खाता है कौन? ग्रास को खाता है हमारा हिरण, और हिरण को कौन खाता है? लायन, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे लायन और डियर की बात कर लूँ तो यहाँ पे लायन क्या होता है? लायन होता है हमारा प्रेडेटर, ठीक है। प्रेडेटर क्या होता है बेसिकली? प्रेडेटर होता है हमारा शिकारी, ठीक है, ये है हमारा शिकारी। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डियर की, हिरण क्या है? ये है हमारा प्रे, यानी कि लायन के लिए ये प्रे है। प्रे को हम और क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं शिकार, यानी कि यहाँ पे लायन जो है एज अ प्रेडेटर हमारे डियर को एज अ प्रे शिकार करता है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पे ये जो रिलेशनशिप हो जाते हैं इनके बीच में, इसी को बोलते हैं हम प्रेडेशन। डेट्रीमेंटल इसे क्यों बोला गया है? क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें हिरण की यहाँ पे मौत हो जाती है, और मौत से बड़ा यहाँ पे डेट्रीमेंटल क्या हो सकता है, यानी कि यहाँ पे इसका इतना बड़ा नुकसान हो रहा है, ये डाई कर जा रहा है, मर जा रहा है, और इसी वजह से इसे हम बोलते हैं डेट्रीमेंटल association. बेसिकली यहाँ पे ये कैसा इंटरेक्शन है? पॉजिटिव नेगेटिव। पॉजिटिव किसके लिए? लायन के लिए, क्योंकि इसे खाना मिल जाता है। नेगेटिव किसके लिए? यहाँ पे डियर के लिए, क्योंकि इसकी मौत हो जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारा डेट्रीमेंटल association है। अब यहाँ पे हमें ये बोलना है कि इतना सब कुछ जानने के बाद भी हम अगर कह रहे हैं कि प्रेडेटर हमारे ecosystem में होना ज़रूरी है, तो ऐसे कौन से तीन पॉजिटिव रोल्स हैं जो प्रेडेटर अदा करता है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ तो प्रेडेटर के कई सारे इंपॉर्टेंट काम होते हैं, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए लायन ने एक दिन ये सोचा कि अब मैं हिरण को नहीं खाऊंगा, तो इससे क्या होगा, हिरण अब हमारे रिप्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, रिप्रोड्यूस करके अपनी पॉपुलेशन बढ़ा लेंगे, ठीक है। पॉपुलेशन अगर ये ज़्यादा कर लेंगे तो घास तो हमारी उतनी ही रहेगी जितनी है, तो ये पॉपुलेशन अब क्या करेगी, इस रिसोर्स के ऊपर एक बर्डन बन जाएगी, यानी कि क्या होगा, घास कम है पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो इससे क्या होगा, एक तो घास खत्म हो जाएगी, और जब घास खत्म हो जाएगी तो साथ साथ हमारे डियर भी खत्म हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे इनको खाने के लिए कुछ मिलेगा नहीं। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर ये हमारे प्रे की पॉपुलेशन को कंट्रोल करके रखता है। तो पहला इसका क्या है पॉजिटिव रोल, प्रेज पॉपुलेशन, इसको ये प्रेज पॉपुलेशन को ये कंट्रोल में रखता है, ठीक है, कंट्रोल्स प्रेज पॉपुलेशन, ठीक है। सेकंड की बात कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। सेकंड यहाँ पे क्या होता है, ये हमारी हेल्प करते हैं स्पीशीज़ डाइवर्सिटी को मेंटेन करने में, ठीक है। स्पीशीज़ डाइवर्सिटी जो है उसको मेंटेन करने के लिए भी इनका काफ़ी बड़ा रोल होता है। कैसे? तो देखिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो क्या हो रहा है, अगर हमने लायन ने ये मान लिया कि मैं डियर को नहीं खाऊंगा तो डियर की पॉपुलेशन बढ़ेगी, ग्रास खत्म हो जाएगी। तो बेसिकली क्या हुआ, यहाँ पर एक स्पीशीज़ का खत्म हो रहा है, यहाँ पे इसकी पॉपुलेशन खत्म हो जाएगी, ठीक है। इससे क्या हो रहा है, इससे बाकी पॉपुलेशंस पे लोड पड़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ग्रास के अलावा फिर ये कुछ पेड़ को खाएगी। तो ऐसे करते करते यहाँ पे क्या हो रहा है, एक इकोलॉजिकली डिसबैलेंस हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या है, इस स्पीशीज डाइवर्सिटी को मेंटेन करने के लिए इसकी पॉपुलेशन को ये कंट्रोल करेगा। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एज सच कोई कंपटीशन नहीं होगा। इससे क्या है, हमारा जो कंपटीशन एक रिसोर्स के लिए है वो भी कम होगा, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ने से कंपटीशन भी बढ़ता है। अगर लायन क्या करेगा, डियर को खाता रहेगा तो पॉपुलेशन कंट्रोल रहेगी और ऐसा कंपटीशन भी नहीं दिखेगा, तो स्पीशीज डाइवर्सिटी मेंटेन रहती है। और अगर मैं तीसरे की बात करूँ यहाँ पे, तो तीसरा हमारा यहाँ पे बेनिफिट ये हो जाता है कि ये हमारे it acts as a conduits for energy transfer across the trophic level, यानी कि एनर्जी ट्रांसफ़र जो होती है, एनर्जी ट्रांसफ़र का एक कॉन्ड्यूट बन जाता है। कॉन्ड्यूट का मतलब एक पाइपलाइन हम कह सकते हैं, ठीक है। ये कॉन्ड्यूट की तरह हेल्प करता है, एनर्जी ट्रांसफ़र करवाता है वेरियस ट्रॉफिक लेवल्स को। हमें पता है हमारा लायन क्या है, लायन हमारा है टॉप कार्निवोर, ठीक है। टॉप कार्निवोर तक आते आते क्या होता है, हमारी एनर्जी, क्योंकि हमें पता है हर एक ट्रॉफिक लेवल पे टेन परसेंट एनर्जी यहाँ पर आगे ट्रांसफ़र होती है। तो लायंस का होना यहाँ पे ज़रूरी होता है टॉप कार्निवोर के उस पर बेसिस पे, क्योंकि यहाँ पर अगर ये हमारा प्रेडेशन नहीं करेगा तो ये जो एनर्जी हमारा कंड्यूट है, यानी कि एक जो फ्लो बनता आ रहा है हमारे एनर्जी का यहाँ पर प्रोड्यूसर से इस कंज्यूमर तक या फिर टॉप कंज्यूमर तक, टॉप कार्निवोर तक, तो ये हमारा कहीं ना कहीं रुक जाएगा। तो ये भी हमारी इकोलॉजी के लिए काफ़ी ज़्यादा डेट्रीमेंटल होता है। तो इसलिए ये तीन पॉजिटिव रोल्स करते हैं हमारे क्या, प्रीडेटर्स प्ले, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।